दोस्तों ग्रहन अक्षत्रों की लगातार बदलती चाल की वज़े से मनुष्य की जीवन की परस्तितियां समय के अनुसार लगातार बदलती रहती हैं कभी व्यक्ति का जीवन खुश्यों से भरा रहता है तो कभी परिशानिया आने लगती हैं जोतिष शास्त्र के अनुसार यदि व्यक्ति की राशी में ग्रहन अक्षत्रों की स्तिती ठीक है तो इसकी वज़े से शुबर नतीजे मिलते हैं परन्तो ग्रहन अक्षत्रों की चाल ठीक ना होने के कारण जीवन में बहुत सी परेशानियां उत्पन होने लगती है मनुश्य के जीवन में उसकी राशीयां बहुती महतोपूर्णा बताई गई है राशी की साहता से व्यक्ति अपने भविशे से जुड़ी हुई जानकारियां एकत्रित कर सकता है जो तिश गनाना के अनुसार आज हम आपको कुंबर राशी के बारे में बताने वाले हैं आप में आत्म विश्वास कूट कूट कर भरा होगा मन के भव भी सकारतमक बने रहेंगे यह आपके लिए प्रसन अता का विशे है आपका भविशे में अधिक विश्वास बना रहीगा इसी कारण आप अपनी वर्तमान से थोड़ी लापरवाही कर सकते हैं इस बारे में आपको सावधानी की जरूरत है नोकरी और पारिवारी कामों में वैस्तर रहने के कारण आपको अपनी कुछ काम स्तगित करने पड़ सकते हैं अपने मित्रों और संबंदियों के कारण आप अपने आपको मजबुस्तिती में पाएंगे भायों से मेलजल बाड़ा निकले दिन बहुती अच्छा है किसी भी कारे में अधिक ठकान होने से पहले ही उस कारे को छोड़ दे पैसों से संबंदित कुछ अच्छे आउसर आपको मिल सकते हैं आपका मूड अधिक धन खर्च करने का हो सकता है इस पर आपको भी नियंतरन बनाये रखना होगा अपने बनाये हुए बजट पर आपको फिर से विचार करना होगा आप अपने मन की सुनेंगे और कारे करेंगे किसी के टोकाटों की आपको पसंद बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों ऐसे ही महतोपुर्ण बाते आज की सुड़ों में बताने वाले हैं तो इस वीडियो को अब भी लाइक करें और गणेजी का शिर्वाग चाहते हो तो कमेंड में जाई गणेजी लिखना ना भूले साथे हमारी चैनल को सब्सक्राब जरू करें तो चलिए दोस्तों शिरू करते हैं सबसे पहले बात करते हैं इन चार दुनों में आपका सामान रशिपल किस तरह से रहने वाला है उसके बारे में आपको अपनी किए गए अच्छे कामों का सम्मान या इनाम भी मिल सकता है अपने जीवन साति के कारण आपको कोई लाब हो सकता है दिन आप के लिए अच्छा होगा रोजमर्रा के कार्यों में किसी भी प्रकार की कटिनाया नहीं आएगी आप में अधिक जोश भरा होगा लेकिन जोश में आकर कोई भी फैसला ना करे पैसों के मामले में हर फैसला बेहद साउधानी के साथ करे इस मामले में कोई आप पर दबाव बनाने का प्रयास कर सकता है हर फैसला अपने विवेक के अधार पर करे सबी प्रकार के विकलपोंपर विचार करना आप ले लाप्रद हो सकता है किसी जरूरी मामले पर अपने परिवार के लोगों और मित्रों से सलाह अवश्य ले आपके मन में बना हुआ है उससे मुक्ती पाने के लिए आप प्रयास करें इसमें आपको सपलता मिलेगी यह समय पुराणे मामलों को भूल कर आगे बढ़ने का है आने वाले दो-चार दिन आपके लिए काफी भावुक होंगे अपने मन में जितने अधिक सकारत्मक विचार रखेंगे उतने ही आप लब में रहेंगे आप प्रसन रहेंगे और दुसरों को भी प्रसन रखने का प्रयास करेंगे आपके यही प्रयास आपका कोई बड़ा लब करवा सकते हैं धनसंबंदी कोई मामला आपको हल करना पर सकता है घर परिवार से संबंदित कुछ समस्या उनको अभी समाधान खोजना होगा अपना कुछ समय अपने परिवार के साथ अवश्य बिताएं और उनकी हर जरुरत को पूरा करने का प्रयास करें दोस्तों धनाराशिपल के अगर बात करें तो हर काम पूरी निष्टा से करें और हर बात का ध्यान रखें लोगों का सम्मान करें और अहंकर से दूर रहे फरजीपन या घमन से किसी भी काम में सपलतान नहीं मिलती आपको अपने निर्दारी तसीमाओं का ज्यान है और आप यह भी जानते ही कि उनका विस्तार किया जा सकता है आपके ब्रहमित होने की संभवना है इसलिए कोई महतोपुर्ण निर्न अगर हो सके तो अपने रोजाना के कामों से चुटी ले अपने लक्षियों को सेट करें और उन्हें सामाने रूप से पुरा करने का प्रयास करें दोस्तों करीयर रचिपल के अगर बात करें तो आप एक कलाकार या हस्त शिल्पी हैं तो दिन आपके लिए बहुत ही के लिए आपकी सरहाना करेंगी इसके लिए आपको बोनस या फिर प्रमोशन भी मिल सकता है दोस्तों लवराशिपल के अगर बात करें तो आपके दोस्त और प्रयतम वह संपति हैं जो आपकी सपलता में महतोपुर्ण भूमिका निबाते हैं प्यार में पहल कोई भी करें बस इसका अंतर सुकद होना चाहिए अपनी भावनों को समझे और आत्मों इसलेशन करें आप अब अपने लक्षों के बारे में विस्तार से सोचेंगे और उन तक पहुंचने की योजनाई भी बनाएंगे लोगों की बातों को सुनने की वजह अपनी दिल की सुने दोस्तो यहती कुमबराशी के बारे में अब बात करते हैं सुवे हुए भागय को चमकाना है तो बस आजमाले यह उपाय बनने लग जाएंगे आपकी हर काम दोस्तों आज हम आपको कुछ ऐसे उपाय बताने जा रहे हैं जिससे आपका भागय जाग जाएगा और आपको हर कारे में सपलता मिलने लग जाएगी जिस कारे को भी आप शुरू करेंगे उसमें आप विजय ही पाएंगे जो 34 में बता गए यह उपाय बेहद यह सरल है तो चले जानते हैं पहला है रोज देखे अपनी हतिली रोज सुबह उड़कर सबसे पहले अपनी हतिली को देखे जो लोग रोजाना अपनी हतिली पर बनी रेकाओं को देखते हैं उन लोगों का भाग यह उड़े हो जाता है हर कारे में उन्हें सपलता मिलती हैं साथ मेहें धन की कमी भी कभी महसुस नहीं होती दरसल हतिली के अगर भाग में मा लक्षमी मद्दे भाग में मा सरस होती वा मूल आपकी कला को और निखरती हैं इसी प्रकर से भगवान विश्णों हर कामना को पूरनक कर देते हैं आप बस सुबह उड़कर अपने दोनों हातों को एक साथ जोड़कर रेकाओं को देखे उसके बाद अपने हातों से अपने आखों को स्पर्ष कर ले अगला है करे ताजा फुल अर्पित शास्तरों के अनुसार अगर भगवान को रोज ताजा और सुन्दर फुल अर्पित किये जाते हैं तो वे प्रसंद हो जाते हैं आपकी जो कामना होती हैं उसे पूरा कर देते हैं इसलिए आप रोज सुबह नहाने के बाद पूजा करे और भगवान को प्रवाब या नदी में जाकर मचलियों को दाना डाले। ऐसा करने से हर कामना पूर्ण हो जाती हैं। इसलिए आप चाहे तो इस उपाय को भी आजमा कर देख सकते हैं। अगला है करेदान। शास्त्रों में दान करना सबसे बड़ा पूर्णिय का काम बताएगा है। माना जाता है कि जो लोग गरीब लोगों को दान करते हैं वो गरीब लोगों की साहता करते हैं। उनके ग्रह उनके अनुकुल ही फल देते हैं। आप अमोसया, पूर्णियमा, वो किसी त्योहर के दिन गरीब लोगों को चीज़े दान करें। आप दान में दाल, चावल, आट आप इन चीजों का दान मन से करें और आखरी हैं गाई की करें सेवा और रोके हुए कार्य पूरे होने लग जाते हैं आप रोस गाई को घंच या फिर गुड़ वाली रोटी खिलाया करें इस उपाय को करने से रोटा हुआ भागे भी खुल जाता है तो दोस्तो यह थे कुछ उपए जिससे आपका भाग्य जोकी चमकने लग जाएगा तो दोस्ता आज की सुड़ों में बस इतना ही वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरू करेगा साथ ही हमारे चैनल ट्रेंडिंग राशिपल को सब्सक्राइब करेगा तो मिलते एक नई बड़ों के साथ धन्यवाद